तो चलिए देखते हैं future perfect continuous tense. इसकी पहचान हमें पता होनी चाहिए कि हमारा जो कार्य रहेगा वो क्या होगा, भविष्य में किसी समय तक जारी रहेगा। ठीक है, मतलब एक पर्टिकुलर यहाँ पे परफेक्ट मीन्स क्या हो जाएगा आपका, परफेक्ट में एक पर्टिकुलर यहाँ पे आपको क्या दे रखा होगा, टाइम दे रखा होगा। अगर फ्यूचर की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब हम लोग भविष्य की बात कर रहे हैं। फ्यूचर में एक पर्टिकुलर टाइम रहेगा, उस टाइम तक वो काम क्या रहेगा, करते रहेंगे। ठीक है, I hope आपको ये समझ में आ गया। तो यहाँ पे फटाफट हम आपको एक एग्जाम्पल देंगे, उसके साथ में रूल बताएंगे, फिर उसके साथ में ही क्या करेंगे, उसका निगेटिव, इंटेरोगेटिव और डबल इंटेरोगेटिव भी क्या करेंगे, साथ में ही ट्रांसलेट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे आप लोगों का अफर्मेटिव सेंटेंसेस पढ़ेंगे जो हम लोगों का future perfect tense में होगा। ठीक है, हम लोग यहाँ पे क्या देख रहे हैं, अब future perfect tense का परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है। क्या है हमारा, कॉन्टिन्यूअस है। अगर कॉन्टिन्यूअस टेंस है तो इसका मतलब क्या रहेगा, वो कार्य हमारा चल रहा होगा। सबसे पहले हम लोग यहाँ बात करते हैं किसकी, अफर्मेटिव यानी कि सिंपल टेंस की बात करते हैं। सिंपल टेंस में अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो कोई एक पहले सेंटेंस आपको दे देते हैं, फिर हम उसके रूल के अकॉर्डिंगली करेंगे। ठीक है, वैसे अगर रूल यहाँ पे देखा जाए तो रूल हमारा बनेगा, जो बनेगा सब्जेक्ट रहेगा, will shall तो हम लोग किसमें यूज करते हैं, फ्यूचर में will shall तो हम लोग यूज करते ही करते हैं साथ में, और हम लोग जो परफेक्ट करते हैं उसमें हैव लगा देते हैं। परफेक्ट से यहाँ पे हम क्या लेंगे, हैव लेंगे। और यहाँ पे एक चीज हम लोग और इंक्लूड करते हैं, क्या इंक्लूड करते हैं, बीन इंक्लूड करते हैं। हमको पता है कंटिन्यूअस है तो मेन verb की हम लोग फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे और उसके साथ में क्या ले लेंगे, I N G form ले लेंगे। I N G के फॉर्म के बाद में अब हम लोग यहाँ पे क्या यूज करेंगे, ऑब्जेक्ट यूज करेंगे, प्लस इसके साथ में हम लोग क्या लगाते हैं, सिंस और फॉर लगाते हैं। क्या लगाते हैं, सिंस और फॉर लगाते हैं। अब सिंस और फॉर लगाते हैं तो सिंस और फॉर के बारे में हम आपको यहाँ सबसे पहले समझा देते हैं ताकि आपको ये प्रॉब्लम ना हो कि हम सिंस कब लगा रहे होते हैं और फॉर्म कब लगा रहे होते हैं। ठीक है, अगर हम टाइम की बात कर रहे हैं कि मैं यहाँ पे आपको एक घंटे से पढ़ा रही हूँ, ठीक है, वन आवर से क्या कर रही हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, बट ये तो सच नहीं है, उससे कोई मतलब नहीं होता है। यहाँ पे हमने बोला वन आवर, ठीक है, अब कौन से वन आवर हमको ये पर्टिकुलर नहीं पता है ना कि हम कौन से वन आवर से आपको यहाँ पे पढ़ा रहे हैं। ठीक है, अगर यहाँ पे अगर यहाँ पे आपको बोल दें कब से, टेन ओ क्लॉक से, ठीक है, क्या बोल देंगे, टेन ओ क्लॉक आपका क्या हो जाएगा, क्लॉक हो जाएगा, या फिर आपका क्या बोल सकते हैं, टेन ए एम से, ठीक है, मॉर्निंग टेन ए एम से। अब यहाँ पे क्या लग जाएगा, अब यहाँ पे सिंस लग जाएगा। ठीक है, आप बस ये समझो कि फॉर हम वहां लगाते हैं जहाँ पे हमें पर्टिकुलर टाइम नहीं पता होता है कि हम कितने बजे से या एग्जैक्ट टाइम। जब आपको एग्जैक्ट टाइम दे देगा, ठीक है, क्या दे देगा, एग्जैक्ट टाइम दे देगा, वहां पे हम क्या लगा देंगे, सिंस लगा देंगे। सेंटेंस लेंगे तो उस पर और ज्यादा आपको ईजी होगा कि आपको समझने में। तो चलिए यहाँ पे एक सेंटेंस लेते हैं हम लोग। अफर्मेटिव का रूल हमने ऑलरेडी आपको बता दिया, उसी के अकॉर्डिंगली चेंज करेंगे।
तो चलते हैं, एक आपका क्या लेते हैं सेंटेंस। सेंटेंस में हम लेते हैं सात बजे वे दो घंटे से खेल रहे होंगे। ठीक है, क्या होगा, होंगे। गा गे गी हम लोगों का लगता है ये हमें पहले से पता हो जाता है यहाँ पे कि गा गे गी है। हमने यहाँ पे रूल हमारा क्या था, एक बार फिर से लिख देते हैं, क्या था, सब्जेक्ट था, फिर हमने यूज किया will shall use किया, उसके बाद में हमारा क्या था, हैव हमने परफेक्ट से लिया, इसमें हमने सिर्फ बीन इंक्लूड किया, मेन verb की प्लस I N G थी हमारे पास, ऑब्जेक्ट था, उसके बाद हमने क्या लिया था, सिंस और फॉर लिया था। ठीक है, कुछ नहीं करेंगे, सेंटेंस जैसा है वैसे ही पुट करेंगे। क्या है, सात बजे वे दो घंटे से खेल रहे होंगे, तो हम पहले इसको चेंज करेंगे, वे दो घंटे से खेल रहे होंगे, तो कौन दे, तो सब्जेक्ट यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों, दे हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, दे, आपका दे लगाया, अब दे के साथ में हम लोग क्या यूज करेंगे, will use करेंगे। क्या हो जाएगा, they will have been, आपका मेन verb क्या है, खेल यानी कि प्ले, इसका क्या हो जाएगा, प्लेइंग। प्लेइंग, आप क्या कर रहे थे, वे दो घंटे से खेल रहे थे। ठीक है, प्लेइंग टू our, ठीक है, क्या हो जाएगा, playing for two hour, for two hours, ठीक है, बाय सेवन ओ क्लॉक। क्या है, सेवन ओ क्लॉक। अब सेवन ओ क्लॉक यहाँ पे इसलिए लिया गया है, मीन्स यहाँ पे फॉर इसलिए लिया गया है भैया कि हमको ये नहीं पता है कि ये मॉर्निंग का सेवन ओ क्लॉक है या इवनिंग का सेवन ओ क्लॉक है। I hope properly understood. तो चलिए अब इसी सेंटेंस को हम क्या करते हैं, इसी को हम आपको यहाँ पे चेंज करके बताएंगे निगेटिव में। किसमें इसमें चेंज करेंगे, अब इसी सेंटेंस को हम यहाँ पे क्या करते हैं, चेंज करते हैं निगेटिव में। तो निगेटिव में चेंज करने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ रूल को ध्यान में रखना है। निगेटिव का देखो, निगेटिव के लिए हम क्या कर लेंगे, कुछ नहीं करेंगे, हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ not include कर देंगे। जैसे हमारा रूल बनेगा, रूल हमारा क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा, ठीक है, फिर क्या होगा, will shall होगा। After will shall we will use not, not के बाद में सेम हम लोगों का क्या हो जाएगा, have been आ जाएगा, फिर हो जाएगा मेन verb की फर्स्ट फॉर्म हो जाएगा, उसके साथ में I N G लगाएंगे, फिर हमारा आता है ऑब्जेक्ट आता है और एज it is since और फॉर यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। इसी सेंटेंस में क्या हो जाएगा, आ, सात बजे वे दो घंटे से नहीं खेल रहे होंगे। क्या हो जाएगा आपका, सात बजे, ठीक है, क्या हो जाएगा, सात बजे वे दो घंटे से नहीं खेल रहे होंगे।
अब नहीं खेल रहे होंगे तो कुछ नहीं, सेम टू सेम वही करेंगे, कोई भी चेंजमेंट नहीं रहेगा यहाँ पे। सेम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, they will have, they will, यहाँ पे क्या हो जाएगा, not, they will not have been playing for two hours by seven o'clock. I hope आपको समझ में आ गया बहुत अच्छी तरीके से। अब इसी को हम किस में चेंज करना आपको सिखाएंगे, इंटेरोगेटिव में। इसी को किस में चेंज कर रहे हैं, इंटेरोगेटिव। इंटेरोगेटिव मीन्स होगा आपको जो आंसर होगा वो यस और नो में ही देना पड़ेगा बस, ठीक है। क्या होगा आपका, वो यस और नो में ही आपको देना पड़ेगा, उससे ज्यादा नहीं होगा। तो सेंटेंस इसी को क्या पूछ लेंगे, क्या वे सात बजे दो घंटे से खेल रहे होंगे। तो क्वेश्चन क्या बन जाएगा, यहाँ पे हम क्वेश्चन बना लेते हैं, क्या वे क्या वे दो घंटे से खेल रहे होंगे या नहीं खेल रहे होंगे, दोनों आप ले सकते हैं, खेल रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। अब इसका रूल अगर हम लोग यहाँ देखेंगे बच्चों, तो रूल के लिए हम लोग बात करेंगे तो रूल अब हमारा यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, अब will shall सबसे पहले आ जाएगा। क्या आ जाएगा यहाँ पे, will shall को हम क्या कर लेंगे, सबसे पहले लिख लेंगे। उसके बाद में आ जाएगा हमारा सब्जेक्ट, फिर हम लगाते हैं have been लगाएंगे यहाँ पे। अब have been के बाद में आएगा मेन verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ में I N G रहेगा, ऑब्जेक्ट रहेगा यहाँ पे, फिर क्या आ जाएगा सिंस और फॉर हम यहाँ पे यूज कर देते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, इंटेरोगेटिव का यहाँ पे रूल हो गया। बेटा ये रूल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, अगर आपने एक का ही लर्न कर लिया अफर्मेटिव का तो निगेटिव और इंटेरोगेटिव और डबल इंटेरोगेटिव आप क्या कर सकते हैं, उसको ईजिली फॉर्म कर सकते हैं, वहाँ पे कोई चेंजमेंट नहीं होता। बस आपको ये याद रखना पड़ेगा आप नॉट कहाँ पे यूज़ करोगे, उसमें कंफ्यूज नहीं होएगा। अब इसी को ट्रांसलेट कर लेंगे तो क्या वे दो बजे से, तो पूरा रहेगा आपका क्या होगा, will they will they have been, अगर नहीं खेल रहे होंगे तो नॉट लगा देंगे, have been playing, ठीक है, have been playing for two hours. हमने यहाँ पे पहले सात बजे नहीं लिखा है तो यहाँ पे बाय सेवन ओ क्लॉक आप नहीं लिखेंगे, ठीक है। बस आपका ये यहीं तक इतना ही कंप्लीट हो जाएगा। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया है। और यहाँ पे अब नेक्स्ट हमारा क्या बनेगा, नेक्स्ट बन जाएगा डबल इंटेरोगेटिव। डबल इंटेरोगेटिव का रूल क्या बनता है, बहुत ईजी है, आपको बस डब्ल्यू एच फैमिली को इनवाइट करना होता है। आपको कहाँ इनवाइट करेंगे, इंटेरोगेटिव के घर में, तो ठीक है। बाकी इंटेरोगेटिव का सेम एज it is यहाँ पे क्या कर लीजिए, आप पुट कर लीजिए, आपको कोई चेंज नहीं। आप इसको ना अगर फोर टाइम आपने देखो एक रूल को यू लिखा है और आपने उसको फोर टाइम इसको लिखा, फोर टाइम आपने बोला, तो वो आपको तुरंत का तुरंत ही लर्न हो जाएगा। आपको कुछ भी यहाँ पे चीज़ें रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग रटने नहीं आते हैं। रट तो रट्टा तो आपने लगा लिया होगा जब स्कूल में पढ़ा होगा। अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट हमारा क्या चलेगा, हम लोगों का समझना चलेगा, ठीक है। बेसिक कॉन्सेप्ट हम लोग, अगर आपका फाउंडेशन ज़्यादा बेस, आपका फाउंडेशन या आपका जो बेस है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है तो आप आगे के क्वेश्चन उसको यूज़ कर सकते हैं। अब ये आपका क्वेश्चन मार्क रहेगा कि आप ये कमेंट में करके बताएंगे कि इसी सेंटेंस को आप कैसे इंटर डबल इंटेरोगेटिव में चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ आपके क्या है, अब आपके लिए होमवर्क है। यहाँ पे आपको सेंटेंसेस को देखना है। आपको ऑलरेडी पता है कि हम लोग यहाँ पे प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर इन सब के पूरे कर चुके हैं, इंडेफिनिट कर चुके हैं, हम इसका कंटिन्यूअस कर सकते हैं कर चुके हैं, परफेक्ट कर चुके हैं और परफेक्ट कंटिन्यूअस कर सकते हैं। इन सब के चारों के पार्ट्स हम इजीली यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं और सबके रूल आपको दे दिए जा चुके हैं। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, नोट्स इसको बहुत अच्छे से आपने प्रिपेयर किया होगा। अब आपके यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन है जिसको आपको चेंज करना है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है let I play tabla, ठीक है, ये क्या है, एक स्टेटमेंट है let I play tabla. इसको आपको फ्यूचर के ऑल टेंस में चेंज करना है। सारे पर आपके किस में करने हैं, आपको सारे अफर्मेटिव में करने हैं। फ्यूचर आपका future tense का करना है, सिंपल फ्यूचर, फिर आप करेंगे फ्यूचर कंटिन्यूअस में करेंगे, फ्यूचर परफेक्ट में करेंगे और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस में करेंगे इस एक सेंटेंस को। फिर नेक्स्ट सेंटेंस है आपका they will be playing cricket for two hours. इसको चेंज करना है सिंपल past tense में चेंज करना है और सिंपल past tense का आपको क्या करना है, बस रूल्स याद रखना है, वो भी अफर्मेटिव। यहाँ पे आपको निगेटिव ये सब कुछ नहीं दे रखा है तो सिर्फ और सिर्फ आप अफर्मेटिव का ही करेंगे। नेक्स्ट है आपका he must be coming by Rajdhani Express. इसको आपको प्रेजेंट परफेक्ट में चेंज करना है तो प्रेजेंट परफेक्ट का रूल लगा के यहाँ पे आप इसको चेंज कर देंगे। नेक्स्ट है he should be completed this work by next Monday. इसको आपको चेंज करना है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है I am going to play. इसको चेंज करना है पास्ट परफेक्ट टेंस में। I hope आपको प्रॉपरली अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपने इन सबको ट्रांसलेट कर लिया इजिली बिना किसी मिस्टेक से तो आप ये समझिए कि आपको टेंसेस के रूल्स आपको पता चल गए, आपने एक्टिव पैसिव में एक्टिव के सारे रूल्स पढ़ लिए हैं बहुत अच्छे से और आपको ट्रांसलेशन आ गया, तो आप इजिली से किसी भी चीज को, कोई भी सेंटेंस को ट्रांसलेट कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो ट्रांसलेट, अब आपको हमने थोड़ा सा यहाँ पे इंग्लिश टू इंग्लिश दिया है, यहाँ पे हिंदी टू इंग्लिश भी दे दिया है, जो बच्चे हिंदी मीडियम के हैं उनको प्रॉब्लम ना हो इसलिए। तो पहचान मैंने ऑलरेडी आपको सेंटेंस में बना बता रखी थी, तो आप यहाँ पे देखेंगे मैं आम खाता हूँ तो ये खाती है, तो ये हमारा सिंपल प्रेजेंट है, तो सिंपल प्रेजेंट का यहाँ रूल लगाएंगे। इसी तरीके से ये यहाँ पे कुछ आपके सेंटेंसेस दे रखे हैं, इनको आप क्या करना है, इंग्लिश में ट्रांसलेट करना हो है। I hope आपको ये सेक्शन बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। तो आप इसको क्या करें, फटाफट से चैनल्स को यहाँ पे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपके एजुकेशनल वीडियोस आपको टाइम से मिल सकेंगे। और इस सेशन को आप प्लीज लाइक करना ना भूलिए, क्योंकि आपके लाइक्स ही हम लोगों को मोटिवेट करते हैं और आपके लिए हम और अच्छे अच्छे से वीडियोस यहाँ पे बना के देते रहेंगे। और आप अपने फ्रेंड्स के साथ में इसको क्या कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं। Thanks for watching and have a good day.